एक तारीख को सात लोग गए थे चेन्नई हावड़ा टू चेन्नई चेन्नई में ये लोग काम करते थे और चेन्नई जा रहे थे।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन रास्ते में जो है इस तरह की दर्दनाक जो घटना हुई उसमें एक पप्पू मांझी की मौत हो गई है और बाकी इसमें छः बंदे और उनके साथ थे जो बुरी तरह घायल हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म। अच्छा।
सात आदमी गए थे उसमें एक आदमी डेथ हो गया।
अच्छा सात लोग यहाँ से गए थे काम करने के लिए जिसमें पप्पू मांझी की मौत हो गई है ना?
हाँ सात आदमी गए थे। पप्पू मांझी की मौत हो गई है बाकी छः घायल है।
बाकी
दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार, मैं हूं राजीव रंजन और आप देख रहे हैं जनादेश न्यूज। उड़ीसा के बालासोर में दर्दनाक रेल दुर्घटना हुई है, जिसमें अब तक 288 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 900 से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं। मरने वालों में बिहार के भी शामिल हैं, जिसमें नवादा जिले के दो युवकों की मौत हुई है। फिलहाल इस वक्त हम नवादा जिले के रोह प्रखंड अंतर्गत मड़रा गांव में हैं और इसी गांव के पप्पू मांझी की भी इस दुर्घटना में मौत हुई है, जबकि इसी गांव के छह लोग घायल हो गए हैं। आप देख सकते हैं उस गांव का नजारा कि किस तरह से घटना के बाद पूरे गांव के लोग मर्माहत हैं कि आखिर जो व्यक्ति इस गांव से अपने परिवार के अरमान को बढ़ाने के लिए, अपने परिवार की उम्मीद को पूरा करने के लिए अपने गांव, अपनी मिट्टी को छोड़कर दूसरे प्रदेश में मजदूरी करने के लिए जा रहा था, दूसरे प्रदेश में काम करने के लिए जा रहा था और बीच रास्ते में ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई, जिसके बाद उनकी मौत हो गई है। फिलहाल हमारे साथ उस गांव के वार्ड सदस्य हैं, उनसे भी हम बातचीत करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम रविशंकर सिंह हुआ जी।
कहाँ घर है आपका?
मेरा इसी गांव में घर है मड़रा पंचायत है और मड़रा गांव की घटना है।
अच्छा। हम्म किनकी मौत हुई है मडरा के?
मड़रा में यहाँ से एक तारीख को सात लोग गए थे चेन्नई हावड़ा टू चेन्नई चेन्नई में ये लोग काम करते थे और चेन्नई जा रहे थे।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन रास्ते में जो है इस तरह की दर्दनाक जो घटना हुई उसमें एक पप्पू मांझी की मौत हो गई है और बाकी इसमें छः बंदे और उनके साथ थे जो बुरी तरह घायल हैं और अभी तक उन घायलों का जो है कोई खोज खबर नहीं आई है।
अच्छा अच्छा। हम्म। अच्छा।
सिर्फ पप्पू मांझी का जो है वीडियो वायरल हुआ है और उस पर हम लोग जानकारी हम लोग को मिली।
अच्छा। हम्म।
तो इस पंच पंचायत के जो प्रधान मिस्टर शैलेंद्र कुमार महतो जी हैं तो मैं प्रधान को पहले सूचना किया हूँ कि मेरे प्रधान जी आप इस पंचायत में अभी तक ना ही कोई ब्लॉक से डीएम या बीडीओ या सीओ कोई भी नहीं आए हैं तहकीकात करने के लिए तो कम से कम मुखिया जी हम लोग आकर के अपना टीम जो है इन लोग को संतावना दे, इन लोग को दुखद घटना में जो इस तरह की मातम है।
अच्छा जख्मी जो हैं वो कौन कौन हैं राजकुमार?
हाँ जख्मी एक हो गया आपका ये कन्हैया कुमार जो है, राजकुमार मांझी है, मंटू कुमार है, मुकेश मांझी है, राजेश मांझी है, मनोज मांझी है।
अच्छा।
ये सारे लोग जो है बिल्कुल बुरी तरह हाँ घायल हैं।
ये छह लोग घायल हैं है ना? ये सभी लोग कहाँ जा रहे थे?
और ये चेन्नई में काम करते थे सब सब डिश वाश का काम करते थे होटल लाइन में।
अच्छा चेन्नई में काम करते थे। अच्छा एक तारीख को यहाँ से गए थे।
हाँ एक तारीख को वहाँ से ये लोग निकले थे।
एक तारीख से यहाँ से सात लोग हावड़ा टू चेन्नई जा रहे थे, उसी दौरान बालासोर में रेल दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसके बाद पप्पू मांझी की घटनास्थल पर ही मौत हुई है और इस घटना में इसी गांव के छह लोग जख्मी हुए हैं। अपने परिवार का बेहतर तरीके से भरण पोषण करने के लिए वो अपनी मिट्टी, अपने गांव को छोड़कर हजारों किलोमीटर दूर दूसरे प्रदेश में जाकर मजदूरी करने वाले थे, लेकिन न जाने कुदरत को उनकी मजदूरी भी पसंद नहीं थी। आप देख सकते हैं गांव का नज़ारा कि किस तरह से गांव में सन्नाटा पसरा हुआ है। हर लोग उनके शव के आने का इंतज़ार कर रहे हैं कि आखिर कब उनका जो शव है वो गांव पहुंचता है, क्योंकि काफ़ी दुखद घटना है। जो व्यक्ति अपने मिट्टी को, अपने गांव को छोड़कर दूसरे प्रदेश में मजदूरी करने के लिए जा रहा था, आखिर अब वो कभी जिंदा अपना गांव वापस नहीं लौटेगा। और भी कुछ लोग हैं, उनसे भी। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम ओंकारनाथ सिंह है।
अच्छा, आप भी वार्ड सदस्य हैं।
हम वार्ड सदस्य हैं।
आप ही के गांव का पप्पू मांझी थे?
हाँ पप्पू मांझी मेरा ही गांव के थे।
अच्छा, कहाँ जा रहे थे सर?
ये लोग सब चेन्नई जा रहे थे काम करने के लिए और बहुत ही दुखद घटना है।
हम्म हम्म
छोटे छोटे बच्चे हैं और उनका पिताजी भी एज उनका हो गया सत्तर प्लस हो गया है और अपने पीछे तीन बच्चे छोड़ के चले गए हैं।
कितने घायल हुए हैं आपके गांव के?
छः घायल हो गए हैं, सात आदमी गए थे, उसमें एक आदमी डेथ हो गया।
अच्छा, सात लोग यहाँ से गए थे काम करने के लिए, जिसमें पप्पू मांझी की मौत हो गई है ना,
हाँ सात आदमी गए थे। पप्पू मांझी की मौत हो गई है, बाकी छः घायल है।
बाकी छह घायल हैं।
हाँ अभी तक ना कोई ब्लॉक से यहाँ पे आया है देखने के लिए, ना कोई जिला से आया है।
हाँ
किसी को खाली हमारे मुखिया जी आए थे, हम लोग साथ में थे। मुखिया जी सबको प्रमाणित करके यहाँ से भेजे कि ये मर्रा हमारे पंचायत के, हमारे गांव के हैं, इनको वहाँ जो भी सरकार से मिले घायल या मृतक को वो दिलाने की कोशिश करेंगे मुखिया जी के थ्रू।
हमारे गांव के।
और मुखिया जी हर समय समय एक्टिव रहते हैं पंचायत के लिए। और हम तो यही कहना चाहते हैं सरकार, बिहार सरकार से कि जो भी घायल है या मृतक सुरक्षित उसका बॉडी भी यहाँ लाने का कोशिश करे और मृतक का इलाज।
पप्पू पप्पू जी का सब आ रहा है,
हाँ सूचना मिला है कि वहाँ से एक घंटा पहले सब चल दिया है।
चल दिया है, है ना, दाह संस्कार इसी गांव में हो।
हाँ दाह संस्कार इसी गांव में होगा।
तो ये उस गांव के वार्ड सदस्य हैं जिनका साफ तौर पे कहना है कि पिछले एक तारीख को यहाँ से सात लोग चेन्नई काम करने के लिए जा रहे थे। उसी दौरान बीच रास्ते में ही उड़ीसा के बालासोर में रेल दुर्घटनाग्रस्त हुई, जिसके बाद पप्पू मांझी की मौत हो गई है, जबकि छह लोग घायल हैं। फिलहाल हम इस वक्त उसी मड़रा गांव में मौजूद हैं जिस गांव के पप्पू मांझी थे। इस गांव के लोगों से बातचीत हम करेंगे, उनके परिवार वालों से बातचीत करेंगे, उनके बच्चों की हालात को हम दिखाएंगे कि आखिर किस प्रकार से अपने परिवार के अरमान को पूरा करने के लिए पप्पू मांझी अपने गांव की मिट्टी को छोड़कर चेन्नई जा रहे थे, लेकिन अब वो कभी अपना गांव वापस नहीं आएंगे।
दोस्तों, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।